नमस्कार दोस्तों तो आज हम बात करेंगे Hero Synthetic engine oil के बारे में, मोबिल के बारे में। ये गाड़ी के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है। जिस तरह आप गाड़ी में पेट्रोल, बाइक में पेट्रोल डलवाते हैं, उसी तरह समय समय पर आपको इंजन ऑयल भी चेंज करना पड़ता है। तो ये है जेन्युइन हीरो का इंजन ऑयल। तो इसका चलिए देखते हैं, ये नौ सौ एम एल का है और इसका अभी मार्केट प्राइस है साढ़े तीन सौ रुपये। आप जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे हैं, साढ़े तीन सौ रुपये। और इसका मैन्युफैक्चरिंग करता है bharat petroleum corporation limited. ये bharat petroleum जो पेट्रोल विक्रेता कंपनी है, वही इसका मैन्युफैक्चरिंग करता है और हीरो इसमें अपना लेवल लगाकर इसको बेचता है, उससे इसका रिश्ता होगा, कुछ संपर्क है। और तो चलिए बात करते हैं कि यहाँ पर देखिए आप स्पष्ट लिखा हुआ है सिंथेटिक इंजन ऑयल। एक होता है सिंथेटिक इंजन ऑयल और एक होता है सेमी सिंथेटिक इंजन ऑयल। तो आपको यहाँ बता दें हम कि मोबिल दो प्रकार का होता है, सिंथेटिक इंजन ऑयल और सेमी सिंथेटिक इंजन ऑयल। तो जब भी आप हम लोग को इधर मोबिल डलवाएं तो फिर आप सिंथेटिक ऑयल ही डलवाएं, क्योंकि यह ऑयल बहुत ही गाढ़ा और चिपचिपाहट होता है, जिससे कि आपकी गाड़ी का माइलेज भी बढ़ा देता है। यह अन्य की तुलना में ज़्यादा लंबा चलता है और गाढ़ा भी ज़्यादा होता है। इसके चलते इंजन में, इंजन के पिस्टन के घर्षण को कम कर देता है, जिसमें अधिकतम पावर का इस्तेमाल किया जाता है और आपका गाड़ी का माइलेज भी इसमें बढ़ जाता है। तो इसमें आप देख देख सकते हैं कि इसमें 6000 किलोमीटर लिखा हुआ है कि जब भी इसको आप डालेंगे तो इसमें 6000 किलोमीटर आप इसका चला, चल सकता है गाड़ी। इसमें आपका 6000 किलोमीटर चलने के बाद फिर इसको आप बदल कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको बता दें कि लंबे समय तक फिट रखने के लिए आपका गाड़ी के लिए बहुत ही बेहतर होता है। और एक होता है सेमी सिंथेटिक इंजन ऑयल, वो इंजन ऑयल इससे थोड़ा सस्ता होता है, क्योंकि इसमें थोड़ा मिनरल की, मिनरल ऑयल की मात्रा मिलाया जाता है उसमें, इसीलिए वह थोड़ा चिपचिपाहट और इससे सस्ता होता है। और ये वह ऑयल आपका इधर गर्मी वाले प्रदेश में नहीं चलता है, वो ठंडे वाले प्रदेश में, जैसे कि आपका जम्मू कश्मीर हो गया, फिर लेह लद्दाख, उस तरह का क्षेत्र में वह सेमी सिंथेटिक इंजन ऑयल चलता है, क्योंकि वहाँ पर ठंडे प्रदेश में इस, उस तरह का इंजन ऑयल डाला जाता है उसमें। तो यह आप आसानी से डाल सकते हैं अपने बाइक में और ये बहुत ही अच्छा है। तो आपका गाड़ी के लिए बहुत ही बेहतर, जब भी आप इंजन ऑयल डलवाएं तो आप पुराना मोबिल को निकाल कर नया मोबिल डलवाएं और गाड़ी में समय समय पर मोबिल चेक करते रहें। मोबिल गाड़ी के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है।